इस वीडियो दे जरिये असी पंजाब विच जमीन दी पेमाईश बरे जानांगे पंजाब विच जमीन दी पेमाईश किस इकाई विच किती जान दी है पंजाब विच जमीन दी पेमाईश कनाल मरला विच किती जान दी है इस दे विच माप दी मुडली इकाई करम आते सरसाही हुंदे हन। प्रंतु कुछ जगाद उत्ते ए पेमाईश बिग्य बिस्वेदे रूप विच भी कित्ती जान्दी है। करम तो की पाव है। करम जमीन नू मापन दीक मुडली इकाई है। इह अकसर सधे-पाँज फुट दी हुंदी है। पाव सधे-पाँज फुट दी जो लंबाई है उसनू करम क्या जान्दा है। करम पंजाबी दे शब्द कदम तो बन्या है। क्योंकि पुराने जमाने देविच एक कदम देविच चलन देवत्ते जिननी दूरी मापी जान दी सी उसनू करम केंदे सी क्योंकि कदम राही चली गई दूरी इंसान दे कदनल सबंदित हुन दी है इसलिए पंजाब दे ज़्यादा तर इलाक्यां दे विच क्योंकि हाइट या कद ज़्यादा होंदा है इसलिए इस दी स्टेंडर्ड जो लंबाई सी वो सड्डे पांज फुट रख्या गया प्रंतु पाड़ी एरिया दे नाल लगदे कुझ इलाक्ये जमें चंडीगड अते मोहाली वर्गे एरिया दे विच करम दी स्टेंडर्ड लंबाई पांज फुट है इस दे विच फर्क होन कारण इनना दोना जगा दे विच कनाल अते मरले दे खेतरफल या एरिया विच वी फर्क देखन्नू मिलदा है सरसाही की हुँदी है एक वर्ग करम दा दुजा नाम सरसाही है मिनस एक साइड दे उते जे साड़े पांज फीट है हाते उस दुजी बाही वी साड़े पांज फीट होवे ता इह खेतरफल जिनना होएगा वो उसनू सरसाही यहा जान दा है ता साड़े पांज फुट जिते करम दी लंबाई हुँदी है उत्थे सरसाही दा के तरफल साड़े ती वर्ग फीट हुनदा है जो के साड़े पांच गुना साड़े पांच फीट नू करंदेनाल निकलदा है ते जेकर यहे जिनना एरिया दे विच पांच फीट हुनदी है उते एही सरसाही दा के तरफा 25 स्केयर फीट हुंदा है मरला की है नो सरसाही जा नो वर्ग करम मिलके जिन्ना रकबाबनो देहन उसनू मरला किया जानदा है क्योंकि सरसाही यते वर्ग करम इक ही चीज ने ता 9 वर्ग करम या 9 सरसाही दे एरिया नू मरला क्या जानदा है साथे 5 करम वाले एरिया दे विच इस दाखे तरफल 272.25 वर्ग फीट बांदा है जा 3.25 वर्ग गाज बांदा है ते 5 फुट करम वाले एरिया दे विच यहे मरले दाखे तरफ़ाल दो सो पच्ची वर्ग फीट या फिर पच्ची वर्ग गाज हुंदा है क्योंकि एक गाज दे विच नो फीट हुंदे हन एक वर्ग गाज एक स्केर याड दे विच नो स्केर फीट हुंदे हन ते जमीन दी पेमाईश अकसर आम तोरते स्केयर फीट या स्केयर याड दे विच किती जन्दी है इसलिए जेकर तुसी स्केयर फीट नू स्केयर याड दे विच कनवर्ट करना होए ता उसनू नो नल डिवाइड करके के जे सड़े 5 feet into सड़े 5 feet means 3.25 square feet मरले दी जो area सी सड़े 5 feet जिते करम होंदी है तो इस नूँ जोदो आसी 9 दे नाल मल्टिप्लाई कर दे हां मरले नूँ जोदो सरसाही नूँ 9 दे नाल मल्टिप्लाई कर दे हां इस दा area अंदा है यह मरले दा area हुंदा है तो जे इस नूँ 9 दिवाइड कर दिनने हां ता एही area इस नूँ अपन square yard भी लिख सक दे हां ता 272.25 square feet या 3.25 square yard एक ही एक जिनना area ही हुंदा है इस तो बात देखने हां के कनाल दे विच किनी जगा हुंदी है एक कनाल दे विच वी मरले हुंदे हन ता एस लिए जेड़ा standard 5 foot वाला area है उस दे विच कनाल दे विच 605 गाज बन जान दे हन ते जेड़े area दे विच जमें चंडी गड़ या मोहाली दे नेड़े जित्थे के 50 feet दी करम है उत्थे 50 square yard दा मरला है ते उस दो जो वी नल मल्टिप्लाई कर दे हैं ता एहे आन्दा है 500 वर्ग गज या square yard ता इससे करके चंडी गड़े नेड़े वाले area दे विच जो दो भी आपका कनाल दे किसे कर दी कर दी कर दे हैं ता उस दा मतलब हुंदा है 500 square yard परन्तु जो दो असी पंजाब दे बाक इकड़ या इक किल्ला जो कि एक ही चीज हैं इस दे विच अगे आठ कनाला हुंदी हैं ता इस करके सद्धे पंज फुट वाला area जिते 605 square yard दी कनाल है उस नो जो दो सी आठ पनल मल्टिप्लाई कर दे हैं ता 4840 square yard बांदा है ता इनना area जिड़ा हुंदा है किल्ले दे वि square yard बांदा है ता इस दोन्नों तरह दे किल्ले पंजाब दे विच हन 4840 square yard वाले वी ते 4000 square yard वाले वी हुन इस दो बाद आंदा है कि मुरब्बा जा मुस्त तील की हुंदी है जो दो पच्ची किल्ले दे टुकडे नू असी मुरब्बा जा मुस्त तील क्या जानदा है ता पिंड दे अकसर पूरी जमीन नू इनना मुरब्यां दे विच वंड़ा हुंदा है ते हार इक मुरब जो नंबर दित जोड़ आंदया होर तो जरते मानलो कि मुरबा चाली नंबर मुरबा है इस मुरब्ब्बे दे मिच अग्ये पची किले होंगे इग्ये पच्ची किले होंगे 這 ख़ए क्योंगे ता इनना दा नंबर जो है इस तरह नल रणिंग दे विच चल दे है चार, पांच, उस तो नीचे छे, सत, अट, नो, दस, इसे तरह इते नीचे ग्यारा, इते 15, इते 16, ते नीचे पच्ची, ता इस तरीके दे नल है इस डिरेक्शन दे विच ये नंबर चल देने, ता इते जेड़ा के नंबर इस दे विच, जे मानलो, इस के लिए दी आपा गल कर रहे हैं, 13 नंबर के लिए दी, ते हे 40 नंबर मुस्त दील है, ता इस नो लिखन दा टांग होएगा 40, उस तो बाद 2 लाइना, फिर नीचे 13 नंबर, ता इस जो तो 40 वटा 13 तुसी जमा बंदी दे लिए विच्क या किसे डोकुमेंट दे विच लिख्या होया देखोंगे, ता इस गांपाव एस किले तू है, एस किले तू, ता एहे मुस्त तील नंबर हो देने, इस धी रहे हो दे जला, छा handic नंबर फो ही चाल देने, 40 पाद उ पाद 14 'Mुस्ततिल आईगी, छाली तो बा ता जिस तरीके नाल किल्ला नंबर चाल देने इस टंग देनाल जिस तरह स्नेक एंड लेडर गेम दे विच नंबर सुन देने उससे तरीके देनाल किल्ला नंबर वी चाल देने ते कसरा नंबर वी चाल देने ते एस नू लिखन दा टंग पेलना मुस्त तील नंबर लिखे ज जै इन विच्छ किनना नंबर किनना एरिया है जिद्धा आठ कनाल एक किला जो थी आपक पूरा किल्ल्ड होवे ता चाली व्टा तेरा अठ जीरो पेला जड़ा अठ है ओह कनाल दुझ्जञ जड़ा 0 है ओह मरला ता अक्सर इसनू लिखन्दा टांग 40 वटा 1380 है इस तो बात देखने हैं हेक्टेर की हुंदा है हेक्टेर विशव पदर उते जमीन नू मापंदी इकाई है अते अक्सर जमीन नू एक्वाइर करन समय या होर डोकुमेंट्स जेडे तुसी नेशनल लेवल दे डोकुमेंट्स या इंटरनेशनल लेवल दे डोकुमेंट्स हुंदेने ओ दे विश जमीन अक्सर हेक्टेर दे विश ही लिखी जान्दी है hectare means 100 meter longbaya, 100 meter chodai दे विच जिनना area कवरूंदा है उसनो hectare कहा जानदा है एक hectare विच किनने acre होंदे हाँ एक hectare दे विच अंदाजा 2.47 acre होंदेने परंतु सुविदा देली अकसर इसनों सी टाई acre मन लेन दे हाँ एक hectare दे विच अंदाजन टाई एकड होंदे हन ताई एसी जी अज जो सी डिसकस किता सारे जमीन दी पहमाईश थेंक यू